Hello good morning everyone. Chapter three managing files and folder हम लोगों ने स्टार्ट कर लिया था। इसका एक वीडियो अपलोड हो चुका है। फर्स्ट वीडियो में हम लोगों ने कुछ टॉपिक्स को कवर किया था, जैसे यहाँ पे फर्स्ट टॉपिक था हमारा Windows seven and its desktop. उसके बाद फाइल्स एंड फोल्डर के बारे में हम लोगों ने पढ़ा था। डेस्कटॉप में क्या क्या चीज़ें होती हैं, आइकन्स के बारे में, folder, file, task bar, wallpaper क्या क्या था, ये सारा चीज़ें हम लोगों ने पढ़ा था। ड्राइव के बारे में भी हम लोगों ने पढ़ लिया था। आज से हम लोग स्टार्ट करेंगे क्रिएटिंग अ फाइल। ठीक है, यहाँ पे हम लोग स्टार्ट करेंगे creating a file. Creating a file का मतलब होता है कि आप कंप्यूटर में फ़ाइल को कैसे क्रिएट करेंगे। ठीक है, यहाँ पे आपको क्या सीखना है कि कंप्यूटर में हम फाइल को कैसे क्रिएट करेंगे। अगर आपके पास कंप्यूटर या लैपटॉप है तो आप घर में इस स्टेप्स को समझ के खुद से फ़ाइल को क्रिएट कर सकते हैं। ठीक है, तो ध्यान से देखिए क्या क्या मैं बताते जा रहा हूँ यहाँ पे। तो फर्स्ट है हमारा to create a file in Notepad, steps are as follow. सबसे पहले आपको क्या क्लिक करना है, तो स्टार्ट बटन पे आप सबसे पहले क्लिक करिए। जैसे स्टार्ट बटन पे क्लिक करेंगे एक बॉक्स खुलेगा जिसमें आपको ऑल प्रोग्राम्स में क्लिक करना है। ऑल प्रोग्राम्स पे जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद एक्सेसरीज़ में क्लिक करना है। उसके बाद एक्सेसरीज़ में ओपन करिएगा तो जहाँ पे आपको नोटपैड मिलेगा, नोटपैड पे आप क्लिक करिएगा। जैसे आप नोटपैड पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके का कुछ एक विंडो ओपन हो जाएगा। ये तो पूरा ब्लैंक रहेगा स्टार्टिंग में। अब यहाँ पे आप कुछ भी लिख सकते हैं अपने बारे में, या फिर कुछ मान लीजिए कुछ क्वेश्चन आंसर या कुछ ऐसे लिखना चाह रहे हैं, आप यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं। ठीक है, आपने क्या किया, एक पेज का एक डॉक्यूमेंट रेडी कर लिया कुछ भी किसी के भी बारे में, या फिर कोई क्वेश्चन आंसर या कोई प्रोजेक्ट वर्क मिल गया आपको, आपने क्या कर लिया यहाँ पे यहाँ पे आपने टाइप कर लिया, टाइप कर लिया। अब उसके बाद क्या करेंगे, टाइप करने के बाद आपको थर्ड स्टेप पे जाना है। थर्ड स्टेप क्या है, क्लिक द फाइल मेन्यू. देखिए जैसे ही आप यहाँ पे ये पूरा टाइप कर लेंगे तो यहाँ पे देखिए सबसे कॉर्नर पे आपको फाइल लिखा मिलेगा। क्या लिखा मिलेगा, फाइल मेन्यू। तो वहाँ पे आपको एरो को ले जा करके क्लिक करना है। ठीक है, तो आप फाइल मेन्यू में क्लिक करिए। फाइल मेन्यू में जैसे ही क्लिक करेंगे तो क्लिक करने पे एक ड्रॉप डाउन लिस्ट मिलेगा आपको, वहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे सेव करने के लिए। तो कहाँ पे आपको क्लिक करना है, क्लिक द सेव. जैसे ही आप यहाँ पे ये जो फाइल मेन्यू दिख रहा है वो क्लिक करेंगे तो इस तरीके का एक बॉक्स खुलेगा यहाँ पे, और बॉक्स में देखिएगा जहाँ सेव लिखा होगा वहाँ पे आपको क्या करना है, क्लिक करना है। ठीक है, क्या करना है, सेव वाले बटन पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप सेव वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो क्या आएगा, the save as dialog box appear. जैसे आप सेव सेव पे क्लिक करेंगे तो एक सेव एज डायलॉग बॉक्स आएगा। उस पर क्या करना है आपको, मेन वो जो आप फाइल बनाना चाह रहे हैं उसको आप कहाँ लोकेट करना चाहेंगे या फिर उस फाइल का नाम क्या रखना चाहेंगे, उसके लिए ये बॉक्स आता है। ठीक है, तो आप ये फाइल बनाना चाह रहे हैं, ये अपने अपने लिए फ़ाइल बना रहे हैं तो उस फाइल नेम में अपना नाम लिख दीजिए या किसी सब्जेक्ट का नाम लिख दीजिए। ठीक है, तो इस तरीके का बॉक्स मिलेगा। यहाँ पे आपको फाइल नेम एंटर कर लेना है। अपने हिसाब से कोई भी फाइल नेम एंटर कर सकते हैं। अगर आप अपने हिसाब से बना रहे हैं तो अपने लिए कर सकते हैं, या फिर कोई सब्जेक्ट का नाम लिख सकते हैं वहाँ पे। फाइल नेम एंटर करने के बाद आपको क्लिक करना है लास्ट में सेव पे, ठीक है, यहाँ तक हो जाएगा। उसके बाद क्या करना है, click the save button, a file will be created on the computer. जैसे ही आप सेव बटन पे क्लिक करेंगे आपका फाइल क्रिएट हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो जिनके घर भी कंप्यूटर या लैपटॉप होगा ये स्टेप्स को आप करके देखिएगा, आपसे ये बन जाएगा। <clears throat> चलिए आगे आते हैं। तो ये फाइल क्रिएट करना हम लोगों ने सीख लिया। अब हम लोग सीखेंगे क्रिएटिंग अ फोल्डर। तो फोल्डर क्रिएट कैसे करेंगे? तो जितना मेहनत आपको फाइल क्रिएट करने में लगा उससे बहुत ही कम मेहनत लगे आपको फोल्डर क्रिएट करने में, ठीक है। फोल्डर क्रिएट करना बहुत ही ज़्यादा आसान है। चलिए तो कैसे क्रिएट करेंगे हम लोग देखिए। सबसे पहले क्या करिए, डेस्कटॉप पे जा करके राइट क्लिक करिए। ये जो माउस का जो बटन होता है यहाँ पे, ये राइट क्लिक है, ये वाला क्या है आपका राइट क्लिक है। तो राइट क्लिक पे एक बार क्लिक करिएगा। जैसे ही आप राइट क्लिक करेंगे, राइट क्लिक करने के बाद आपको ये पहला बॉक्स मिलेगा। ये जो बॉक्स दिख रहा है यहाँ पे, ये बॉक्स मिलेगा, ठीक है। सेकेंड स्टेप क्या है, सिलेक्ट द न्यू ऑप्शन. जैसे ही आप ये बॉक्स आएगा तो आपको ये न्यू ऑप्शन यहाँ पे देखिए न्यू लिखा रहेगा, न्यू ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप न्यू ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद एक और बॉक्स खुल जाएगा, ठीक है। प्रोसेस को समझिए। सबसे पहले आपको क्या करना है, राइट क्लिक करना है। जैसे आप राइट क्लिक करेंगे ये बॉक्स आपको मिलेगा। अब उसके बाद सेकंड स्टेप क्या है, इस बॉक्स में देखिएगा आपको क्या मिलेगा, एक न्यू ऑप्शन। तो ये जो न्यू ऑप्शन यहाँ पे है वहाँ पे आपको क्या करना है, एरो को ले जाना है। तो वहाँ पे जैसे ही एरो को लेकर के जाएंगे तो फिर एक और बॉक्स यहाँ पे ओपन हो जाएगा अपने आप। तो जैसे ही ओपन होगा उसके बाद क्या करना है, third step, click the folder option, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए स्टार्ट सबसे ऊपर ही आपको फोल्डर ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे आप देख लीजिए, जैसे आप न्यू पे एरो को लेकर के जाएंगे तो एक बॉक्स खुलेगा, यहाँ पे आपको फोल्डर पे क्या करना है, क्लिक करना है, ठीक है। तो जैसे ही आप फोल्डर पे क्लिक करेंगे तो एक फोल्डर आपका बन जाएगा। और फोल्डर बनने से पहले आप क्या कर सकते हैं, उसका नेम चेंज कर सकते हैं अपने हिसाब से। आप अपना नाम दे सकते हैं, या अगर कोई क्लास का प्रोजेक्ट बना रहे हैं, किसी सब्जेक्ट का प्रोजेक्ट बना रहे हैं, तो सब्जेक्ट का नाम दे करके आप वो फोल्डर को क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो बहुत ईजी है, स्टेप्स को अच्छे से समझिए। सबसे पहले राइट क्लिक करेंगे, बॉक्स खुलेगा, न्यू पे जाएंगे, फिर उसके बाद एक और बॉक्स खुलेगा और वहाँ पे हम फोल्डर पे जाएंगे। फोल्डर पे जाने के बाद हम लोग क्या करेंगे, उसका रीनेम कर देंगे। रीनेम करने के बाद आप एंटर कर दीजिए तो आपका ये फोल्डर क्रिएट हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे ये फोल्डर वाला भी हमारा कंप्लीट होता है। नेक्स्ट है हमारा विंडोज़ एक्सप्लोरर, ठीक है। तो नेक्स्ट क्या हम लोगों को पढ़ना है, विंडोज़ एक्सप्लोरर। तो विंडोज़ एक्सप्लोरर होता क्या है एक्चुअली, देखिए यहाँ पे, Windows Explorer is a file management program. एक तरीके का ये फाइल मैनेजमेंट प्रोग्राम है। तो मैंने बताया फाइल मैनेजमेंट का मतलब ये होता है कि फ़ाइल को अच्छी तरीके से अरेंज करके रखना। जितने भी हमारे पास फाइल्स होंगे उन सभी फाइल्स को अच्छी तरीके से अरेंज करने का काम कौन करता है, विंडोज़ एक्सप्लोरर।
और अरेंज करने के काम को ही हम लोग क्या बोलते हैं, फाइल मैनेजमेंट। ठीक है, तो Windows Explorer is a file management program provided with Windows 7 accessories. You can access Windows Explorer by right clicking the start button and selecting open Windows Explorer. ठीक है, अगर आपको विंडोज़ एक्सप्लोरर करना है ओपन तो आप सिंपली क्या कर सकते हैं, राइट क्लिक कर सकते हैं कहाँ पे, स्टार्ट बटन में, और स्टार्ट बटन पे जैसे ही आप करेंगे तो आपको विंडोज़ एक्सप्लोरर मिल जाएगा, वहाँ पे आप उसको क्लिक करके उसको ओपन कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद है व्हेन विंडोज़ एक्सप्लोरर ओपन्स, जैसे ही विंडोज़ एक्सप्लोरर ओपन होगा तो ओपन होने के बाद कुछ इस तरीके का दिखेगा आपको विंडोज़ एक्सप्लोरर। ठीक है, ये जो बॉक्स दिख रहा है ना, ये विंडोज़ एक्सप्लोरर कुछ इस तरीके का दिखेगा। यहाँ पे आपको फोर लाइब्रेरीज मिलेंगी। ठीक है, मतलब टोटल कितने टाइप के फाइल हो सकते हैं वो किस में जाएंगे, ये फोर लाइब्रेरीज में ही जाएंगे। ठीक है, तो पहला होता है डॉक्यूमेंट। ठीक है, फर्स्ट क्या हो जाएगा हमारा डॉक्यूमेंट, सेकंड हो जाएगा म्यूज़िक, थर्ड है पिक्चर और फोर्थ क्या है वीडियो। आपको कंप्यूटर में जितने भी आप फाइल बनाएंगे ये फोर कैटेगरी में ही जाएगा ये। ठीक है, ये फोर कैटेगरी के अलावा कोई दूसरा कैटेगरी नहीं है। फर्स्ट कैटेगरी है आपका डॉक्यूमेंट, सेकंड कैटेगरी है आपका म्यूज़िक, म्यूज़िक से रिलेटेड जितने भी फाइल्स होंगे आपका यहाँ म्यूज़िक में जाएगा। उसके बाद ये पिक्चर, फोटोज़ और लास्ट क्या है वीडियो। ठीक है, विंडोज़ एक्सप्लोरर ओपन करेंगे तो ये फोर लाइब्रेरीज मिलेंगे। फोर लाइब्रेरीज का नाम याद रख लिया, first document, second music, third picture, fourth video. चलिए यहाँ पे हो गया। उसके बाद in the libraries you can create a folder by using the following step. ठीक है, अब आप लाइब्रेरी में, इन सभी लाइब्रेरी में जा करके आप फोल्डर क्रिएट कर सकते हैं बहुत ईजिली। तो कैसे करेंगे हम लोग स्टेप्स को देखिए। Select document option from the left pane of the window. ठीक है, क्या करना है आपको, डॉक्यूमेंट ऑप्शन। देखिए यहाँ पे आपको दिखेगा, देखिए यहाँ पे ये डायग्राम भी बना हुआ है तो डायग्राम को भी देखते जाएगा तो समझ में आएगा। तो यहाँ पे देखिए पहला स्टेप है आपका ये डॉक्यूमेंट दिख रहा है, जहाँ पे मैंने सर्कल किया है, तो डॉक्यूमेंट पे आपको क्लिक करना है। ठीक है, सबसे पहले आपको क्या करना है, डॉक्यूमेंट पे क्लिक करना है। सेकंड क्या है, the new folder tab will appear at the top of the window, click new folder. देखिए तो सबसे पहला स्टेप मैंने क्या बताया आपको, पहला स्टेप बताया कि आपने आपको डॉक्यूमेंट पे क्लिक करना है, ये पहला स्टेप है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो एक इस तरीके का बॉक्स खुलेगा और सबसे ऊपर मिलेगा आपको न्यू फोल्डर। तो ये सेकंड स्टेप है आपका, ये न्यू फोल्डर पे आपको क्लिक करना है। ठीक है, ये दो स्टेप हो गए। इसके बाद देखिए और new folder gets created in the right pane of the window, type name of the folder. आप जैसे ही न्यू फोल्डर पे क्लिक करेंगे एक नया फोल्डर बन जाएगा और यहाँ पे वो डिस्प्ले होगा। अब यहाँ पे क्या कर सकते हैं आप, उसका रीनेम कर सकते हैं। आप अपने हिसाब से कोई सा भी नेम दे सकते हैं। अगर किसी सब्जेक्ट का डॉक्यूमेंट बना रहे हैं तो सब्जेक्ट का नाम लिख लीजिए। यहाँ पे आप कीबोर्ड के थ्रू क्या कर सकते हैं, टाइप करके इसका नेम चेंज कर सकते हैं, ठीक है। ये थर्ड स्टेप था, ये अभी जो हम लोगों ने किया ये क्या था, ये थर्ड स्टेप था। चलिए अब आगे आते हैं, यहाँ पे ये हमारा कंप्लीट होता है। तो किस तरीके से करना है एक बार फिर से मैं आपको बता दे रहा हूँ। सबसे पहले क्या करना है, आपको डॉक्यूमेंट पे क्लिक करना है, फर्स्ट स्टेप। सेकंड स्टेप आपको न्यू फोल्डर पे क्लिक करना है, और थर्ड स्टेप क्या है आपका, जैसे आप फोल्डर न्यू फोल्डर पर क्रिएट क्लिक करेंगे तो फोल्डर आपका क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद उसका आप रीनेम कर सकते हैं, आप कोई भी नाम दे सकते हैं। चलिए, तो ये तीन स्टेप में आपका ये फोल्डर क्रिएट हो गया। चलिए अब नेक्स्ट आते हैं हम लोग कॉपिंग फ़ाइल और फोल्डर। कॉपी करने का मतलब क्या होता है, डुप्लीकेट फाइल बनाना, डुप्लीकेट उसी के जैसा सेम टू सेम। कॉपी करने का मतलब होता है डुप्लीकेट फाइल बनाना, उसी के जैसा सेम टू सेम फाइल या फोल्डर। जैसे अगर मेरे पास कुछ फ़ोटोज़ हैं, ठीक है, और वो फ़ोटोज़ को मैं क्या करना चाह रहा हूँ, कॉपी करना चाह रहा हूँ। कॉपी करने का मतलब सेम टू सेम फ़ोटो मैं क्या करना चाह रहा हूँ, वहाँ पे डुप्लीकेट फाइल उसका बनाना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो कॉपी का मतलब होता है मेकिंग अ डुप्लीकेट फाइल और फोल्डर, सिंपल सा मीनिंग है कॉपी का। और कॉपी किया कैसे जाता है, तो इसका सिंपल सा स्टेप है, डायग्राम और स्टेप्स को देखते जाइए, आप इजीली कर सकते हैं। The steps to copy a file और फोल्डर आर, पहला स्टेप है सेलेक्ट द फाइल और folder that is to be copied. जिस फाइल या फोल्डर को आपको कॉपी करना है सबसे पहले उसको सिलेक्ट करिए, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन दिए हुए हैं, इनमें से जिसको भी आपको क्या करना है, कॉपी करना है, सबसे पहले उस पर क्लिक करके उसको सिलेक्ट करिए। पहला काम ये करना है। दूसरा काम क्या करना है, देखिए यहाँ पे सेकंड है क्लिक द ऑर्गेनाइज, ठीक है। यहाँ पे देखिए सबसे ऊपर साइड यहाँ पे जो सर्कल बना है यहाँ पे क्या लिखा है, ऑर्गेनाइज। जैसे आप ऑर्गेनाइज पे क्लिक करेंगे ये वाला बॉक्स आपको मिल जाएगा। जैसे आप ऑर्गेनाइज पे क्लिक करेंगे तो ये बॉक्स नीचे जो लिखा है ना वो आपको मिल जाएगा। उस बॉक्स में से आपको कॉपी खोजना है, क्या कॉपी। तो यहाँ पे देखिए इसके जस्ट नीचे ही क्या लिखा है, कॉपी। जैसे आप ऑर्गेनाइज पे क्लिक करेंगे ये बॉक्स ओपन होगा और ये कॉपी पे आपको एरो ले जा करके क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ से हो गया आपका कॉपी, दो स्टेप हो गए। तीसरा स्टेप क्या है, navigate to the desired location. अब उस लोकेशन पे जाइए जहाँ पे आपको क्या करना है, कॉपी करना है। तो जहाँ पे आपको कॉपी करना है सबसे पहले उस फोल्डर को ओपन करिए, या कहीं पे भी डेस्कटॉप पे करना चाह रहे हैं या किसी ड्राइव में करना चाह रहे हैं, किसी फोल्डर के अंदर करना चाह रहे हैं, सबसे पहले वो आप वहाँ जाइए। उसके बाद क्या करना है, जैसे आप वहाँ पहुँच जाएंगे उसके बाद लास्ट स्टेप है आपका ऑर्गेनाइज पे क्लिक करना है फिर से। तो ऑर्गेनाइज पे क्लिक करेंगे तो ऐसा ही ऑप्शन मिलेगा, ऑर्गेनाइज पे क्लिक करेंगे तो सेम ऑप्शन यहाँ पे मिलेगा। और लास्ट ऑप्शन क्या है, आपको पेस्ट पे क्लिक करना है। किस पे क्लिक करना है, पेस्ट पे। स्टार्टिंग में हम लोगों ने क्या किया, कॉपी कॉपी करने के बाद आपको क्या करना है, वहाँ पे पेस्ट करना है। जैसे ही आप पेस्ट करेंगे तो आपका एक डुप्लीकेट फ़ाइल वहाँ पे बन जाएगा। ठीक है, तो स्टेप्स को मैं फिर से बता रहा हूँ। पहला, उस फाइल को सिलेक्ट करिए जिसको आपको कॉपी करना है। उसके बाद ऑर्गेनाइज पे क्लिक करिए, ऑर्गेनाइज के बाद कॉपी पे क्लिक करिए। उसके बाद उस फोल्डर या फाइल या ड्राइव पे जाइए जहाँ पे आपको उसको लोकेट करना है, मतलब वहाँ पे आपको कॉपी करना है। जैसे ही पहुँच जाएंगे उसके बाद ऑर्गेनाइज पे क्लिक करिए, ऑर्गेनाइज पे क्लिक करके आप पेस्ट पे क्लिक कर दीजिए, आपका ये फाइल या फोल्डर कॉपी हो जाएगा वहाँ पे। ठीक है, तो यहाँ तक आपको समझ में आ ही गया होगा। तो आज की वीडियो में केवल इतना ही रखते हैं हम लोग। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग आगे पढ़ेंगे renaming a file folder, rename कैसे किया जाता है, मूविंग अ फाइल फोल्डर, उसको मूव कैसे करेंगे हम लोग, एक जगह से दूसरी जगह पे ले जाना है। और लास्ट है हमारा डिलीटिंग अ फाइल और फोल्डर, किसी फाइल या फोल्डर को हमको डिलीट करना है तो हम लोग कैसे करेंगे। ठीक है, तो इतने टॉपिक्स बचे हुए हैं जिसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। आज हमारा कहाँ तक कंप्लीट हो गया, कॉपिंग फाइल और फोल्डर यहाँ तक हमारा कंप्लीट हो गया। कल हम नेक्स्ट वीडियो में हम लोग स्टार्ट करेंगे रीनेमिंग अ फाइल और फोल्डर। ठीक है, तो जितना भी मैंने बताया है, अगर आपके पास कंप्यूटर है या लैपटॉप है तो आप ये खुद से करके देखिएगा, आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो आज के लिए केवल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।